मेरे सभी सुधी छात्र एवं छात्राओं मैं आज के इस ओनलाइन क्लास में आप सभी का हारदिक स्वागत करता हूं और आप से मैं बहुती ज़्यादा प्रशन्य हूं कि आप लगतार जो यह ओनलाइन क्लास चल रहा है उसमें आप साभागी के रुपने बने रहते हैं आपका उत्साह देखकर मुझे भी उत्साह मिलता है और मैं आपके लिए नया नया टॉपिक त्यार करके लाता हूँ इसी कड़ी में आज मैं आपके लिए उना B.A. Part 1 Geography Honors का Paper First का Unit 5 से एक टॉपिक लेकर के आया हूँ और यह टॉपिक है हिंद महासागर की नितल का उच्चावच Relief of Indian Portion Floor आपको यह बताते हुए मुझे भी बहुत कुशी हो रही है और आपको भी खुस होना चाहिए कि विश्व में मात्र एक यही महासागर है हिंद महासागर जो कि भारत का नाम इससे सिधा सिधा जुड़ा हुआ है यानि कि भारत को हिंद भी कहा जाता है हिंदेशिया भी कहा जाता है और इसी को इंगलिस में इंडिया कहा जाता है और आप इस महासागर का नाम में आप इंगलिस में देखोगे तो इंडियन ओसन है और हिंदी में देखते हो तो हिंद महासागर है या अपने आप में सबों को गरवानवित कर देता है जब इस महासागर का हम अपने देश के नाम से जोड़ करके देखते हैं तो आईए इस महासागर के बारे में आज हम चर्चा करेंगे जब किसी महासागर के नितल की उच्छावच की चर्चा होती है तो उसमें गर मुख्य रूप से चर्चा की जाती है वह महाँ सागर के मगन तटका किया जाता है जिसकों के इंगलिस में कंटिनेंटल सेल्स कहा जाता है फिर उसके बाद उसमें नितल पर स्थित कटक या स्रेणिया तो था बैसिन डिजिस एंड बैसिन की चर्चा होती है इसके साथ साथ जो है महाँ सागरिया गर्थ डिप्स की चर्चा होती है यह मुख्यूरुप से जो है नितल पर पाए जाने वाले अस्थला करती होते हैं लेकिन जब इतना कुछ चर्चा होता है तो उस महाँ सागर के तटवर्ती छेत्रों में जो समुद्र होता है उसकी भी चर्चा होती है और आज के इस क्लास में मैं आपको पढ़ाऊंगा हिंद महासागर का संशिप्ट परिचे दोंगा और आपको इसके मगन तड के बारे में चर्चा करूंगा यह यह उनलाइन क्लास का पहला लेक्छर है इस टॉपिक से रिलेटेट ए नेक्स्टॉपिक में जब मैं आओंगा तो फिर आपको इसके अगले हिस्ट recipe की बीचला करूंगा यह क्लास्ट होगा वह तीन भाग में होगा आपका आज का यह लेक्षर फरस्ट होगा इसके बाद दूसरा फिर तिसरा तिसरा मैं इसे पुरी तरह से कम्प्लेट करूंगा तो आए चर्चा करें कि हिंद महासागर का परिच्छा देखें तो हिंद महासागर छेत्रफल की दृष्टी से दृष्ट्व का तीसरा बड़ा महासागर है यह दिपाला सबसे देखें तो परसांत महासागर दूसरा अट्लांटिक महासागर और तीसरा जो है हिंद महासागर है महासागरों के कुल छेत्रफल का 20% भाग इस महासागर में समलित किया जाता है इस महासागर के उत्तर में भारत, पाकिस्तान तथा इरान, पुरव में अस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया का सुन्डा दूइप तथा मलाया प्रादूइप, पश्चिम में अरब प्रादूइप तथा अफरिका इसकी असल सीमा निर्धारित करती है दक्षन पश्चिम में अफरिका के दक्षनी सीरे के दक्षन में या अट्लांटिक महासागर से मिलता है पूर्व एवं दक्षन पूर्व में या परसांत महासागर से मिला हुआ है इस महासागर की दक्षणी सीमा पर 20 डिग्री पूर्वी तथा 115 डिग्री पूर्वी देशांतर के मद्ध अंटारिक्टिका के तटका कुछ भाग इस्तित है इसका अधिकामस भाग दक्षणी गुलार्द में विस्तित है उत्तरपूर्व को छोड़कर अन्यत्र इसके तटवर्ति भाग गुंडवाना लेंड के अवसिष्ट अत्यंत प्राचीन पठारों से निर्मित है तो ये इसका आकार एवं विस्तार इसका संशिफ्ट परिचाय था अब जो हम चर्चा करेंगे वह इसका होगा हिंद महासागर के नितल का उच्चावच बॉटम रिलीफ ऑफ दी इंडियन ओशन तो इसमें हम चर्चा करेंगे मगनतर की कंटिनेंटल सेल्स तो मगनतर आपको पहले में बताया था जब अट्लांटिक महासागर का नितल के बारे में बता रहा था तो मगनतर जो होता है महाद्विपिया भाग जहां महासागर से आकर के मिलता है वहाँ पर एक ढाल होता है जो की मिलता है किसे महासागर से यानि की महाद्विपिया भाग का जल्मगन छेतर जो होता है उसे मगनतर कहा जाता है तो इसी की चर्प्चा में करूंगा हिन्द महासागर के साथ, हिन्द महासागर के मगन तटों की चोड़ाई में विभिनिता मिलती है, इस महासागर के मगन तट प्रायर शक्रे हैं, जिनकी आउसत चोड़ाई 96 km है, किन्तु अरब सागर, अंडमान सागर तथा बंगाल की खाड़ी में मगन तटों की चोड़ाई 192 km से 208 यानि 208 km तक है अस्ट्रेलिया तथा न्यूगीनी दूइफ के मध्य मगन तट लगवग 960 km तक चोड़े हो गए हैं मगन तटों के बाहरी किनारे पर समुद्र की गहराई 50 मिटर से 200 मिटर तक नापी गई है उत्री पश्चमी अस्ट्रेलिया के समीर मगन तटों के बाहरी किनारों 300 से 400 मिटर तक गहरे हैं हीम की क्रियाओं के कारण अंटार्क्टिका से सलग्न मगन तटों की संरचना अत्यधीक जटिल है यहां मगन तटों के बीतरी किनारे 150 से 200 मिटर तक गहरे हैं वहीं इनके बाहरी किनारे की और समुद्र की गहराई 400 से 500 मिटर तक मिलती है उस निकठी बंदिया पेटी में विविन परकार की प्रवाल भित्या पाई जाती है जैसे तटिय प्रवाल भित्ती अबरोधक प्रवाल भित्ती एवं वल्याकार प्रवाल भित्ती मगन तटों के साहरे महासागरिय मगन धाल अत्यधीक तिव्र हैं जिनका धाल 10 डिगरी से 30 डिगरी तक है इन मगन धालों पर अनेक घाटियां तथा केनियन देखने को मिलते हैं अफरिका के निकट मगन तटों की चोड़ाई सामान्य है किन्तु मेडगास्कर के आसपास अधिक चोड़े मगन तट मिलते हैं सुमात्रा तथा जावा के निकट मगन तट एक सो साथ किलोमीटर तक जो है वह चोड़े हैं तो यह आपने देखा कि किस तरह से जो है मगन तट का विशेष्टा देखा आपने कि किस तरह से मगन तट बना हुआ है और अब है कि यह ऐसागर आपको मैं बताया आपकोकी स्थिति विस्तार आकार और फिर बताया आपको इसके मगन तट के बाहरा मैं सोण तो तो अगली प्लास में जब मैं मिलूंगा आपसे तफिर आपको नदेज़े आपको देशीर चर्टा करूंगा तब तक आप इसका स्वाध्या करेंगे और कहीं कोई समस्या होगी तो फिर आप मुझसे चर्चा करेंगे धन्यवाद